आपने फुटबॉल शायद एक महीने या तीन महीने के लिए खेली होगी, लेकिन वो अनुभव, उस अनुभव का बचा हुआ हिस्सा आप में अब भी गहरा समाया हुआ है और यह कहीं एक बिल्कुल अलग जगह में व्यक्त होता है। इसी तरह आप हर समय विकसित हो रहे हैं। इसी को हम कर्म कहते हैं। तो यह व्यक्तिगत कर्म है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं, लेकिन एक ब्रह्मांडीय कर्म होता है, सृष्टि का अपना कर्म होता है, क्योंकि सृष्टि खुद एक कर्म है, है ना? सृष्टि का बनना क्या यह एक काम नहीं है? काम मतलब कर्म, यह कर्म है। उस कर्म का बचा हुआ हिस्सा हमेशा अगले स्तर की सृष्टि तक और फिर अगले स्तर तक पहुँचता है। इस तरह से कुल मिलाकर चौरासी सृष्टियाँ हुई हैं या तिरासी हुई हैं, ये चौरासीवीं हो रही है। इनमें से पुरानी सृष्टियाँ पूरी तरह से विलीन हो चुकी हैं। उनका अस्तित्व बस अपनी सृष्टियों में मौजूद अनुभव की छाप के रूप में है, पर वे जीवित नहीं हैं। लेकिन इससे पहले की बीस सृष्टियाँ अब भी अलग-अलग स्तर पर जीवित हैं। कुछ बहुत ही धुंधली हो गई हैं, कुछ प्रबल हैं, कुछ ज्यादा प्रबल हैं, कुछ लगभग असली हैं, जैसे ये है। ये लगभग ऐसी ही है, लेकिन ये विलीन होने की प्रक्रिया में है। वहाँ सृष्टि की प्रक्रिया सक्रिय रूप से नहीं हो रही है। विलीन होने का यही मतलब है। देखिए, फिलहाल आपके लिए मृत्यु का क्या मतलब है? जब आप बच्चे थे, जितनी नई कोशिकाएँ आप पैदा कर रहे थे, मान लीजिए एक साल में आप सौ अरब कोशिकाएँ बना रहे थे। जब आप पैंतीस के हो जाते हैं, ये थोड़ा कम हो जाता है। जब आप पैंतालीस के होते हैं, ये थोड़ा और कम होता है। पचपन की उम्र में और कम होता है, पचहत्तर पर और भी कम। एक समय आता है जब आप जो पैदा करते हैं और जो मरता है, जो मरता है उसकी संख्या नए से ज्यादा है। इसी तरह से बुढ़ापा आता है। सृष्टि के साथ बिल्कुल यही प्रक्रिया हो रही है। विलीन होना हर समय होता है, यहाँ भी विलीन होना हर समय होता है, लेकिन नई सृष्टि हो रही है तो ये पूरी ऊर्जा से चल रही है। ये नई सृष्टि धीमे पड़कर रुक गई। तो कुछ समय बाद, कुछ समय अंतराल के बाद ये बस कम होने लगी, सिर्फ विलीन होने लगी, और कुछ समय बाद सिर्फ याददाश्त की छाप है, जीवित छाप बिल्कुल नहीं है। तो इस, इस अर्थ में सिर्फ 21 अब तक किसी रूप में मौजूद हैं। बाकी की बची हुई तिरसठ, जी हाँ तिरसठ, पूरी तरह से गायब हो चुकी हैं। ये आपको नहीं मिलेंगी, इससे फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसे देखते हैं, लेकिन आप उन्हें अपने सिस्टम में याददाश्त के चिन्हों के रूप में देख सकते हैं, क्योंकि वो छाप, वो अनुभव अब भी यहाँ है। ये एक असली चीज है। बाकी सभी घटते क्रम के अनुसार सक्रिय है।
इनमें दो हैं। इस सृष्टि में दो हैं। एक भौतिकता है जिसमें हर चीज़ की याददाश्त है। दूसरा है सृष्टि का स्रोत, जो भविष्य का आधार है। आप या तो अपने अतीत को अपना भविष्य बनने दे सकते हैं। जब आप अपने अतीत को अपना भविष्य बनने देते हैं, हम आपको देखकर कहते हैं, ये उसका कर्म है। जब हम कहते हैं वो उसका कर्म है, इसका मतलब है कि वो अपने अतीत को अपना भविष्य बनने दे रही है। उसमें कोई नई संभावना नहीं है। यही बात है। जब हम किसी को देखकर कहते हैं कर्म, हम बस यही कह रहे हैं कि वे अपने अतीत को अपना भविष्य बनने दे रहे हैं। उनका वाकई कोई भविष्य नहीं है, वो खुद को दोहराएगा। जब आप कहते हैं मैं आध्यात्मिक मार्ग पर हूँ, तो आप एक स्तर पर यह कह रहे हैं कि आप वाकई ये कह रहे हैं कि आप अपने अतीत को अपने भविष्य के रूप में दोहराने नहीं देना चाहते। आप अपने जीवन को चक्रीय नहीं बनाना चाहते। आप अपने जीवन को आगे ले जाना चाहते हैं। आप उसे चक्रीय नहीं बनाना चाहते। पिछला मंत्र जिसका अभी आप उच्चारण कर रहे थे वो है पुनरपि जननम पुनरपि मरणम। मतलब ये चक्र, मैं इसे किसी तरह तोड़ना चाहता हूँ, क्योंकि जब आप किसी चक्र में आ जाते हैं, जब आप गोल घूमने लगते हैं, तो आप कहीं नहीं पहुँचने वाले। जब आप कहते हैं कि कोई गोल घूम रहा है, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब बस यह होता है कि वो कहीं नहीं पहुंचेगा। तो जब हम कहते हैं ये उसका कर्म है, तो हमारा मतलब यही होता है कि वो कहीं नहीं पहुंचेगा, क्योंकि घूमते हुए उसे ऐसा लगता है कि ये नई यात्रा है, ये नई यात्रा है, क्योंकि उसकी याददाश्त बहुत छोटी है। हर किसी को भूलने की बीमारी है। माँ के गर्भ से पहले क्या था या माँ के गर्भ में क्या था उन्हें याद नहीं। वे भूल जाने की स्थिति में है, इसलिए गोल घूमना नया लगता है, हर बार घूमकर नया लगता है। ये गोल घूमते जानवरों की तरह है, सर्कस में जानवरों को घुमाते हैं, ये बस वैसा ही है। भारत में विशेष रूप से योगिक संस्कृति में यह उदाहरण शायद कहीं योग सूत्र में ही है, ये वाला उदाहरण। उनकी तुलना तेल की चक्की के बैल से की जाती है। तेल की चक्की पर वे बैलों के साथ ये करते हैं, वे उनकी आँखों पर कपड़ा बाँध देते हैं, उनकी आँखों पर कुछ बाँध देते हैं, या फिर सब कुछ बांधकर बस इतना छोड़ देते हैं।
और ये एक तेल की चक्की है, पर बैल सोचता है वो कहीं जा रहा है। जैसे आप ट्रेडमिल पर चढ़ते हैं और ऐसा लगता है कि आप कहीं जा रहे हैं, पर आप कहीं नहीं जा रहे हैं। यही कर्म है। तो ये आयाम जिसे आप अभी देख रहे हैं, वो दो स्तरों पर है। एक हो चुका है, दूसरा हो रहा है। तो उनमें से तिरासी हो चुके हैं। अगर आप संख्याओं में बात करना चाहते हैं तो तिरासीवां हो चुका है, पर अब भी हो रहा है। बचे हुए हिस्से के रूप में यह अब भी हो रहा है। आपका जन्म हो चुका है। क्या ये हो चुका है? जन्म हो गया है, पर अब भी हो रहा है है ना? आपकी मृत्यु हो चुकी है, लेकिन अब भी हो रही है। आप समझे? आपकी मृत्यु तय है है ना? यह पहले ही हो चुकी है। जिस पल आप पैदा हुए थे, आपकी मृत्यु हो गई थी। मृत्यु की ओर आपका पहला कदम हो गया था, पर अब भी हो रहा है। आप इसके पूरे होने का इंतज़ार कर रहे हैं, या आप इसे टालना चाहते हैं, लेकिन यह हो रहा है है ना? और यह पहले ही हो चुका है। तो आप में एक और आयाम है, जिसका जन्म नहीं हुआ है, न ही मृत्यु होगी। अगर आप उस आयाम को छुएँ, सिर्फ़ तभी आप में भविष्य जैसी कोई चीज़ होगी, वरना आपके पास बस कर्म है। कर्म मतलब आप अपने अतीत को भविष्य के रूप में दोहरा रहे हैं। आप शायद रंग बदल रहे हों, आप शायद तरीके बदल रहे हों कि आप उसे कैसे करते हैं, पर फिर भी वही चीज़ है। कुछ भी अलग नहीं है। वही चीज़ जो गुफा में रहने वाला आदमी करता था, आप भी वही कर रहे हैं। तरीके और क्षमता शायद बदल गई हो, लेकिन चीज़ वही है। क्या ऐसा नहीं है? यह एक लंगर है। यह एक लंगर है। आपने लंगर फेंक दिया है और आप अपनी नाव को चलाने की कोशिश कर रहे हैं। ज़्यादा से ज़्यादा वो गोल घूम सकती है है ना? तो हम लंगर खींचने की या लंगर की रस्सी काटने की कोशिश कर रहे हैं, ताकि अगली बार नाव चलाने पर वो दूर चली जाए। तो पूरी आध्यात्मिक साधना इसी पर आधारित है कि आप मुक्त होना चाहते हैं। मुक्त का मतलब यह नहीं है कि आपको भूलना होगा, लेकिन आपको उस याददाश्त से मुक्त होना होगा जो आपको चलाती है। और यह याददाश्त सिर्फ़ आपके मन में नहीं, आपके शरीर की हर कोशिका में याददाश्त है। वंश विज्ञान और अन्य चीज़ों से यह हमारे लिए बिल्कुल स्पष्ट है कि आप में अपने पूर्वजों की याददाश्त है और आप आज भी उनकी तरह बर्ताव कर रहे हैं। आपकी नाक आज भी उनके जैसी है। आप देखिए, अगर आपने हाल ही में नाक की सर्जरी ना करवा ली हो। हाँ?
There are many, many symbols.
कई सारे प्रतीक हैं या शरीर में कई पहलू हैं जो स्पष्ट रूप से ये कहते हैं कि इन चौरासी सृष्टियों की याददाश्त अब भी आपके शरीर में मौजूद है। यह सृष्टि के हर परमाणु में है। तो आप उसे साफ करना चाहते हैं, आप उस याददाश्त को साफ करना चाहते हैं क्योंकि ये याददाश्त आपको बांधती है। ये याददाश्त आपको जुड़े होने की भावना देती है, पर साथ ही साथ आपको बांधती है, आपको जाने नहीं देती। तो जब आप साधना करते हैं तो आप सब कुछ काटने की कोशिश करते हैं, क्योंकि काटे बिना, अपना लंगर काटे बिना आप आगे नहीं जा सकेंगे। तो ये याददाश्त मुझे क्यों रोके रखती है? इसी याददाश्त ने आपके शरीर को और आप जो अभी हैं उसे एक रूप और समग्रता दी है। इसके बिना, इस याददाश्त के बिना यह शरीर नहीं बनाया जा सकता। एक कोशिका के जीव की याददाश्त आप में हुए बिना, उस सारी जानकारी के विकास की प्रक्रिया से गुजरकर आपका रूप लिए बिना, उस याददाश्त के बिना यह शरीर एक रूप लेकर टिक नहीं सकता। तो याददाश्त आपकी दुश्मन नहीं है। बात यह है कि आपको उसे संभालना नहीं आता। आप उसमें समा गए हैं, यही समस्या है। आप उसमें समा गए हैं। अब आप उससे बाहर आना चाहते हैं, आप याददाश्त का इस्तेमाल करना चाहते हैं, लेकिन आप ये नहीं चाहते कि वो आपका इस्तेमाल करे। यही आध्यात्मिक साधना है कि आप एक भविष्य चाहते हैं जो आपके अतीत से अलग हो।